नमस्कार दोस्तों 2021 के लिए क्लास टेंथ यूपी बोर्ड के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, और ये वीडियो आपको शुरू से एंड तक देखना है क्योंकि इस तरह के क्वेश्चन आते रहते हैं और 2011 में, 16 में और 19 में ये हमारा क्वेश्चन आ चुका है। ये क्वेश्चन मैंने लिया है मास्टरमाइंड क्वेश्चन बैंक से 2021 के, तो इसको आपको वीडियो को पूरा देखना है जिससे आपकी समझ में आ जाए और आपके कम से कम चार नंबर पक्के हो जाएं, क्योंकि ये क्वेश्चन अगर आएगा तो चार नंबर का ही आएगा। तो कैसे करना है इसको देख लेते हैं। ये हमारा निर्देशांक ज्यामिति का क्वेश्चन है। यदि बिंदु ए एक्स वाई, बी एक दो तथा सी दो एक से बने त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल छह वर्ग इकाई है तो सिद्ध करो एक्स प्लस वाई बराबर पंद्रह। अब त्रिभुज का क्षेत्रफल जो है इसमें लगेगा, ठीक है। तो इसको लिख लेते हैं हम ए बी सी। ए हमारा एक्स वाई और बी है हमारा एक दो और सी है हमारा दो एक, ठीक है। अब त्रिभुज के क्षेत्रफल का सूत्र हमारा क्या होता है, लिखते हैं हम। त्रिभुज का क्षेत्रफल हमें दे रखा है, त्रिभुज का क्षेत्रफल हमें दे रखा है छः छः, सही है। इसका सूत्र लगाओ, एक बटे दो X one Y two minus Y three plus X two Y three minus Y one plus X three Y one minus Y two, ये सूत्र हो गया, बराबर में छः। अब दो जो है हमारा दो ये भाग में और ये छह गुणा में है, तो ये जाएगा इसी गुणा में, दो छिंग बारह। इसको अगली लाइन के लिए हम बारह लिख लेते हैं। अब ये एक्स वन वाई वन क्या है, जो हमारा पहला पद है वो है एक्स वन वाई वन, ये एक्स टू वाई टू और ये एक्स थ्री वाई थ्री। तो इसको हम लिखते हैं वन अपॉइंट टू, तो हमारे इधर चला गया, एक्स वन से लिखते हैं। एक्स वन कितना है हमारा X, Y two minus Y three, Y two दो माइनस एक वाई थ्री, दो माइनस एक प्लस एक्स टू एक है, Y three minus Y one यानी कि एक minus Y plus X three हमारा दो है, दो, Y one minus Y two, Y one हमारा ये वाई माइनस वाई टू हमारा ये दो। अब इसको हमें खोल देना है, एक्स दो में से एक गया एक प्लस एक की एक में गुणा करेंगे इसमें वन माइनस वाई में तो वन माइनस वाई आएगा, प्लस दो की वाई में दो वाई माइनस दो दूनी चार बराबर में बारह। एक्स की एक में गुणा करेंगे तो एक्स और ये माइनस का वाई है, माइनस का वाई और माइनस का चार है प्लस का एक है, चार में से एक गया माइनस का तीन और ये बराबर में हमारा बारह है। तो ये हमारा बचेगा। अब हमें दो वाई प्लस के हैं और एक वाई माइनस का है, तो दो वाई प्लस के में से माइनस घटाएंगे तो प्लस का आएगा, ठीक है। एक्स प्लस वाई बराबर बारह, ये माइनस का तीन है उधर जाके प्लस का तीन होगा, तो एक्स प्लस वाई बराबर पंद्रह।
ये हमारा प्रूव्ड हो चुका है। और हमें प्रूव क्या करना था, यही हमें प्रूव करना था। तो इस तरीके से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके आएंगे चार नंबर के, ठीक है। और भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के लिए चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा हमारा Rksingh study class 10। मिलते हैं किसी और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के साथ अगली वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, thank you, जय हिंद।